छोटी छोटी मगर बहुत ध्यान देने योग्य बातें। नंबर एक, जब भी आप दूध पिए तो मलाई निकाल कर ही दूध पीना चाहिए। नंबर दो, सफ़ेद चने खाने से शुगर कंट्रोल में रहती है। नंबर तीन, बाजरे की रोटी को दूध के साथ खाने से शरीर में ताकत आती है। नंबर चार, नारियल और चुकंदर खाने से हड्डियों के जोड़ मजबूत होते हैं। नंबर पाँच, अगर आपके पैर की एड़ियां फट गई है तो सरसों के तेल में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर लगाने से एड़ियां बिल्कुल ठीक हो जाएगी। नंबर छह, गले में यदि खराश है तो गुनगुने पानी में थोड़ी सी हल्दी और नमक डालकर गरारे करे और कुछ भी ठंडा खाने से बचे और दिन भर में गुनगुना पानी पीते रहे। साथ ही काली मिर्च और मिश्री का पाउडर बनाकर इनको एक साथ ले, बहुत आराम मिलेगा। नंबर सात, गले में ज्यादा खराश बढ़ गई हो तो गले की सिकाई करने से बहुत फायदा मिलता है और भाप भी लेते रहना चाहिए। नंबर आठ, जो जिन औरतों के हाथ पैर सुन रहते हैं वह आधा नींबू और एक चम्मच शहद एक गिलास पानी में मिलाकर रोज पिए, इससे उनको बहुत फायदा मिलेगा। नंबर नौ, यदि चेहरे पर झुर्रियां और झाइयां आने लग गई है तो कुछ दिन खीरे का रस लगाएं, फायदा मिलेगा। नंबर दस, कभी भी हमको अपने हाथ की उंगलियां नहीं चटकानी चाहिए, इससे हड्डियों की बीमारी हो सकती है। और बताते हैं कि इनको चटकाने से आंखों के नीचे डार्क सर्कल और भी कई परेशानियां हो सकती है, इसलिए हमको ऐसा करने से बचना चाहिए। नंबर ग्यारह, दिन में एक बार नींबू पानी जरूर पीना चाहिए, इससे सांस की बदबू दूर होती है और इससे चेहरा भी चमकदार बनता है। नंबर बारह, जिन लोगों को अचानक से बुखार आ जाता है उनको मेथी का पानी पिलाना चाहिए, इससे उनको बहुत आराम मिलेगा। नंबर तेरह, ज्यादा गर्म खाना खाने से हमको बचना चाहिए, इससे दिल और फेफड़ों को नुकसान पहुंचता है, इसलिए ज्यादा गर्म खाना नहीं खाना चाहिए। नंबर चौदह, ज्यादा गर्म चीज कभी भी प्लास्टिक के बर्तन में नहीं डालने चाहिए, इससे कैंसर तक हो सकता है। नंबर पंद्रह, अगर आप मच्छरों से परेशान हैं तो सोते वक्त अपने पास नमकीन पानी भरकर रख दीजिए, पूरी रात मच्छर आपसे दूर रहेंगे। नंबर सोलह, खाना खाने के तुरंत बाद फ्रूट्स नहीं खाने चाहिए, इससे लीवर को नुकसान पहुंचता है। नंबर सत्रह, यदि हम रात को चावल खाते हैं तो हमको नींद ना आने की समस्या हो सकती है। नंबर अठारह, हमेशा खुश और हंसते रहना चाहिए, इससे हमारा दिल मजबूत होता है और कोई भी बीमारी नहीं होती है।
नंबर 19 ठंडा पानी पीने के बाद चाय नहीं पीनी चाहिए और यदि आपने कुछ गर्म खा लिया है तो उसके बाद में ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए। नंबर 20 जो औरतें प्रेगनेंसी में केले का सेवन करती है, उनके बच्चे का विकास अच्छा होता है और हड्डियाँ भी मजबूत होती है। नंबर 21 यदि सोते वक्त आपकी आँखों से आँसू निकलते हैं तो इसका मतलब आपको दिमागी कमजोरी हो सकती है। इसलिए हेल्दी डाइट लीजिए और योग प्राणायाम पर ध्यान दीजिए। नंबर 22 अगर आपकी लंबाई नहीं बढ़ रही है तो विटामिन डी का अधिक से अधिक सेवन करें। नंबर 23 पालक खाने से दिमाग सही ढंग से काम करता है और याददाश्त भी बढ़ती है और शरीर में खून की कमी को भी पूरा करता है। नंबर 24 जो औरतें रात को तकिया लेकर सोती है, उन्हें कमर दर्द और रीढ़ की हड्डी टेढ़ी होने की बीमारी लग जाती है। नंबर 25 अगर आपके बच्चे छोटे हैं तो उनको एक या दो चम्मच अनार का जूस जरूर दें। इससे उनका पेट हमेशा सही रहेगा और कभी भी खून की कमी नहीं होगी। नंबर 26 चेहरे पर यदि बादाम का तेल और विटामिन ई की कैप्सूल मिक्स करके रात में 2-3 मिनट के लिए मसाज करें तो चेहरे पर कभी भी झुर्रियां, झाइयां और दाग धब्बे आपसे हमेशा दूर रहेंगे। नंबर 27 यदि खाना खाते वक्त या खेलते वक्त बच्चों के हाथों में मिर्ची लग जाए तो उसे जगह पर घर का निकला हुआ मक्खन लगा दे। बच्चों को थोड़ी देर में ही फायदा मिल जाएगा। नंबर 28 बालों पर यदि हम बकरी का दूध और तेल मिक्स करके लगाएँगे तो बाल घने और लंबे हो जाएँगे। नंबर 29 शरीर में कहीं भी गांठ है तो एक से दो ग्राम हल्दी गुनगुने पानी के साथ लेने से गांठ घुलने लग जाती है। नंबर 30 अगर बार बार छींक आती है तो एक चम्मच अदरक का रस लें। इसमें आधा चम्मच गुड़ मिलाकर दिन में दो बार खाएँ। नंबर 31 जिन औरतों को थायराइड की समस्या है, वे हरी धनिया को पीसकर एक गिलास पानी में घोलकर पिएँ। इससे थायराइड रोग से आराम मिलेगा। नंबर 32 अगर दांत में दर्द है तो एक लौंग को दांत के नीचे दबाकर रखने से दांत दर्द में तुरंत आराम मिलता है। लौंग का तेल भी दर्द को भगाने में प्रभावी होता है। नंबर 33 यदि आप सुबह का नाश्ता नहीं करते हैं तो कुछ दिनों में ही आपके एसिडिटी की परेशानी शुरू हो सकती है, इसलिए सुबह का नाश्ता जरूर करना चाहिए। नंबर 34 जब आपको आंखों के थकान होने लगे तब खीर लीजिए और उसको काट के आंखों पर रख लीजिए, बहुत आराम मिलेगा और इससे डार्क सर्कल भी दूर होते हैं।
नंबर पैंतीस, अगर कब्ज की शिकायत रहती है तो दो अंजीर भिगोकर खाने से कब्ज आपके कभी नहीं होगी। नंबर छत्तीस, जमीन पर लाकर सोने से कमर दर्द में बहुत फायदा मिलता है, इसलिए कभी-कभी जमीन पर लाकर सोना चाहिए। नंबर सैंतीस, अगर हम अजवाइन को पानी के साथ एक फांकी लेंगे तो इससे पथरी धीरे-धीरे टूट के गिर जाती है और खासकर अजवाइन औरतों के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होती है। तो आप सब जरूर अजवाइन सुबह के टाइम एक फैन की जरूर ले या फिर गुड़ के साथ खाएं। नंबर अड़तीस, जो लोग पतले हैं उनको दही, दूध, लस्सी इनका अधिक सेवन करना चाहिए। नंबर उनतालीस, जल्दी सोने वाला और जल्दी उठने वाला इंसान तरोताजा दिखाई देता है और चेहरे पर ग्लो रहता है, इसलिए हमको टाइम से सोना चाहिए और टाइम से उठाना चाहिए। नंबर चालीस, अगर फैटी लिवर की समस्या है तो भोजन में लहसुन को शामिल करें, यह फैट जमा होने से रोकता है। नंबर इकतालीस, धनिया का रस लगाने से गंजे सर में भी बाल उगना शुरू हो जाते हैं। नंबर बयालीस, नीम के पत्तों से बाल धोने से बाल कभी नहीं झड़ेंगे। नंबर तैंतालीस, चेहरे पर टमाटर को काट के टमाटर में थोड़ी सी कॉफी पाउडर डालकर चेहरे पर हल्के हाथों से एक दो मिनट के लिए मसाज करने से चेहरा खिल उठता है। नंबर चवालीस, रोज सौंफ का दूध पीने से रंग गोरा होने लग जाता है। नंबर पैंतालीस, रात में ताज़ी हवा में सोने से इंसान का दिमाग अच्छा काम करता है। नंबर छियालीस, यदि आपके कहीं मोच आ गई हो तो भेड़ के दूध की हल्के हाथों से मसाज करें और कुछ दिन तक ऐसा करने से आपके मोच का बिल्कुल दर्द ठीक हो जाएगा, क्योंकि भेड़ का दूध बहुत ही ज्यादा हेल्दी होता है और यह मोच में लगाया जाता है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। यह जानकारी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताइएगा और अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना।